Hello everyone, UV-Visible spectroscopy, दृश्य पराबैंगनी स्पेक्ट्रोस्कोपी के इससे पहले वाले लेक्चर में हमने अणु या यौगिक में होने वाले विभिन्न प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक संक्रमण के बारे में पढ़ा था, जिसमें सिग्मा टू सिग्मा स्टार संक्रमण, पाई टू पाई स्टार संक्रमण, एन टू सिग्मा स्टार संक्रमण व एन टू पाई स्टार संक्रमण के बारे में हमने अध्ययन किया था। जैसे कि sigma to sigma star alkane में होता है, pi to pi star alkene, N to sigma star oxygen, nitrogen और सल्फर और हेलोजन युक्त यौगिकों में जिसमें केवल सिंगल बॉन्ड हो, और लास्ट आपका एन टू पाई स्टार जो हमने पढ़ा था कार्बोनिल यौगिकों में यह संक्रमण पाया जाता है। इससे आगे चर्चा करते हैं हम UV-Visible spectroscopy में इसके अलावा कुछ और महत्वपूर्ण उपयोगी पद हैं जिनका अध्ययन करना, जिसका ज्ञान होना बहुत अति आवश्यक है, बहुत ज़रूरी है। जिसमें से सबसे पहला है आपका chromophore या वर्णमूलक, ठीक है ना। पहली परिभाषा क्या है आपकी, वर्णमूलक या chromophore. तो पहली बात तो ये कि UV-Visible spectroscopy में हम ये देखते हैं कि किसी भी कंपाउंड में असंतप्तता कितनी है, ये हमको जानकारी मिलती है, ठीक है। तो किस chromophore क्या होता है, तो किसी यौगिक का रंग उसमें उपस्थित असंतप्त समूह के कारण होता है, ठीक है ना। कोई भी यौगिक है वो रंग प्रदर्शित कर रहा है तो वह रंग उसमें उपस्थित असंतृप्त समूह मतलब अनसैचुरेटेड समूह के कारण उसमें रंग होता है। और ये जो असंतृप्त समूह जिसकी वजह से यौगिक में रंग होता है उसे हम वर्णमूलक या chromophore कहते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब वर्णमूलक एक क्रियात्मक समूह होता है जो किसी अन्य समूह के साथ संयुग्मन में न हो और दृश्य तथा पराबैंगनी क्षेत्रों में अपनी अभिलाक्षणिक तरंग दैर्ध्य को अवशोषित कर यौगिक को रंग प्रदान करता हो, उसे हम वर्णमूलक समूह कहते हैं। मतलब वर्णमूलक ऐसा क्रियात्मक समूह होता है जो किसी अन्य समूह के साथ संयुग्मन में नहीं होता है और उसकी खुद की वजह से, उसके स्वयं की वजह से पराबैंगनी एवं दृश्य क्षेत्र में अवशोषण करके वह यौगिक को रंग प्रदान करता है। मतलब यौगिक का जो रंग होता है वह इस समूह के कारण होता है, जिसे हम वर्णमूलक कहते हैं। और ये जो वर्णमूलक समूह होता है वह असंतृप्त समूह होता है। यहाँ पे एग्जाम्पल दे रखे हैं, C double bond C, C triple bond C, C double bond O, C triple bond N, N double bond N. इस समूह की वजह से किसी भी यौगिक में रंग उपस्थित होता है और इन समूहों को हम क्या कहते हैं, वर्णमूलक कहा जाता है।
ठीक है, तो किसी भी रंगीन यौगिक में वर्णमूलक समूह होना आवश्यक है, परंतु वर्णमूलक समूह उपस्थित होने पर यौगिक रंगीन ही होगा यह आवश्यक नहीं है। मतलब कोई यौगिक रंगीन है इसका मतलब उसमें वर्णमूलक समूह उपस्थित है, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि अगर वर्णमूलक समूह उपस्थित होने पर यौगिक रंगीन ही होगा, ऐसा ज़रूरी नहीं है। लेकिन अगर यौगिक में रंग है इसका मतलब उसमें वर्णमूलक समूह उपस्थित है। ठीक है, तो वर्णमूलक समूह क्या होता है? जिसकी वजह से किसी भी यौगिक या अणु में रंग होता है उसे हम वर्णमूलक समूह कहा जाता है। यहाँ पे आपके एग्जाम्पल दे रखे हैं जिसके बारे में हमने चर्चा करी। दूसरी आपकी इंपॉर्टेंट परिभाषा है वर्णवर्धक, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं auxochrome. जिसके जो इंग्लिश शब्द हैं वो ज़्यादा इजी पड़ेंगे आपको, तो इंग्लिश शब्द याद करने की कोशिश करें। वर्णवर्धक auxochrome, तो ये क्या होता है? तो वे संतप्त समूह जिनमें अबंधी इलेक्ट्रॉन मतलब लोन पेयर इलेक्ट्रॉन युग्म उपस्थित होते हैं, जो स्वयं तो किसी यौगिक को रंग प्रदान नहीं करते हैं, लेकिन अगर वह वर्णमूलक के साथ में उपस्थित हैं, संयुग वर्णमूलक के साथ संयुग्मन में उपस्थित है, तो वर्णमूलक के रंग प्रदान करने की क्षमता को बढ़ा देते हैं। ऐसे समूह को हम auxochrome या वर्णवर्धक कहते हैं। मतलब उनकी खुद की वजह से तो कोई रंग नहीं होगा, लेकिन वर्णमूलक के साथ उपस्थित होने पर यह वर्णवर्धक के रंग प्रदान करने की क्षमता को बढ़ा देते हैं। ऐसे समूह को हम auxochrome या वर्णवर्धक कहेंगे। तो यह समूह अणु की अवशोषण की तीव्रता एवं तरंग दैर्ध्य को प्रभावित करते हैं। इसका मतलब एप्सिलॉन और ऑप्टिकल डेंसिटी ए और तरंग दैर्ध्य लैम्बडा मैक्स दोनों को बढ़ा देते हैं। ऐसे समूह को हम auxochrome कहते हैं। मतलब रंग की तीव्रता को बढ़ा देंगे, लाल है वो ज़्यादा तीव्र लाल अपने को दिखाई देगा इस समूह के कारण। ठीक है, यहाँ पे मतलब कुल मिला के ऐसे संतप्त समूह जिनमें एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म उपस्थित होता है। जैसे कि एग्जांपल दे रखे हैं आपके N H two, N R two, O R, C H three, B R, sulphur आदि वर्णवर्धक समूह कहलाएंगे। मतलब इनकी खुद की वजह से तो कोई रंग नहीं होगा, लेकिन यह अगर यह किसी वर्णमूलक के साथ उपस्थित होंगे तो उनकी रंग वर्णमूलक के रंग प्रदान करने की क्षमता को बढ़ा देते हैं। ऐसे समूह को हम क्या कहते हैं? auxochrome या वर्णवर्धक। नाम में ही परिभाषा है वर्णवर्धक। वर्ण का मतलब होता है रंग, वर्धक का मतलब होता है बढ़ाना। ठीक है, अब अपन आगे देखते हैं शिफ्ट ऑफ एब्जॉर्प्शन पीक, अवशोषण शिखर का विस्थापन। अपन पहले ही चर्चा कर चुके हैं कि यहाँ पे दो शब्द होते हैं, एक तो होता है एप्सलांक, UV-Visible spectroscopy में एक होता है एप्सलांक जो अवशोषण की तीव्रता को बताएगा, मतलब रंग की तीव्रता को बताएगा, और एक होता है आपका लैम्बडा मैक्सिमम जो किसी भी यौगिक के लिए एक अभिलाक्षणिक गुणधर्म होता है। मतलब अवशोषण किस तरंग दैर्ध्य पर अधिकतम हो रहा है, मतलब ऑप्टिकल डेंसिटी प्रकाशिक घनत्व ए का मान कौन सी तरंग दैर्ध्य पर अधिकतम है, उसे हम कहते हैं लैम्बडा मैक्सिमम। तो एप्सिलॉन मैक्सिमम अथवा लैम्बडा मैक्सिमम के मान में परिवर्तन अर्थात अवशोषण शिखर में विस्थापन हो सकता है, किसी समूह के कारण यह संभावना बनती है। तो किसी भी अणु में निम्न चार प्रकार के अवशोषण शिखर विस्थापन की संभावनाएँ बताई गई हैं, जिसमें सबसे पहला है आपका वर्णोत्कर्षी विस्थापन। कौन सा विस्थापन? वर्णोत्कर्षी विस्थापन, जिसे हम Bathochromic shift भी कहा जाता है। ठीक है, Bathochromic shift या वर्णोत्कर्षी शिफ्ट कहा जाता है। तो क्या परिभाषा है इसकी? जब किसी यौगिक में इलेक्ट्रॉन दाता समूह, इलेक्ट्रॉन देने वाला समूह, जैसे कि आपका O H, N H two, C H three, C H three का प्लस आई इफेक्ट होता है आदि उपस्थित हो, तो अवशोषण बैंड, अवशोषण बैंड का जो लैम्बडा मैक्स है वह लंबी तरंग दैर्ध्य मतलब अधिकतम तरंग दैर्ध्य की ओर विस्थापित हो जाता है, जिसे हम क्या कहते हैं? Bathochromic shift हम कहेंगे। समझे? तो इसका मतलब ये क्या, क्या कहना चाह रहा है कि ऐसा समूह किसी यौगिक में उपस्थित हो जो इलेक्ट्रॉन दाता समूह है, तो वह उसकी वजह से लैम्बडा मैक्स अवशोषण की अधिकतम तरंग दैर्ध्य जो है वह और अधिक तरंग दैर्घ्य की ओर विस्थापित हो जाती है। मतलब लैम्बडा मैक्स का मान क्या हो जाता है? बढ़ जाता है, जिसे हम वर्णोत्कर्षी विस्थापन कहते हैं। और इस विस्थापन को हम रक्त विस्थापन या रेड शिफ्ट भी कहते हैं, क्योंकि अपन देखते हैं कि दृश्य क्षेत्र में जो रंग होता है उसमें सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य लाल रंग की होती है। तो यहाँ पे अवशोषण है वो लैम्बडा मैक्स है वो अधिक तरंग दैर्घ्य की ओर विस्थापित हो रहा है, मतलब बैंगनी से रेड की तरफ शिफ्ट हो रहा है। इस वजह से हम इसे लाल विस्थापन या रेड शिफ्ट भी कहेंगे या फिर रक्त विस्थापन भी कहा जाता है। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल दे रखा है benzene C six H six and C six H five C H three toluene के लिए लैम्बडा मैक्स के मान क्रमशः दे रखे हैं 255 एंड 260 नैनोमीटर। मतलब जब बेंजीन था तो उसमें 255 नैनोमीटर लैम्बडा मैक्स थी, लेकिन जैसे ही इलेक्ट्रॉन दाता समूह सी एच थ्री जुड़ गया, सी एच थ्री मतलब एल्किल ग्रुप है, प्लस आई है, वो प्लस आई एल्किल का प्लस आई ग्रुप है, और प्लस आई की वजह से इसकी लैम्बडा मैक्स के मान में प्लस पाँच की वृद्धि हो जाती है। तो ऐसे विस्थापन को हम क्या कहेंगे? वर्णोत्कर्षी विस्थापन या रेड शिफ्ट कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे एग्जांपल दे रखा है द्विबंधों के संयुग्मन या संयुग्मन श्रृंखला की लंबाई में वृद्धि से भी वर्णोत्कर्षी, मतलब संयुग्मन होने पर द्विबंध का अल्टरनेट एकांतर क्रम में पाए जाने की वजह से भी रेड शिफ्ट होता है। ठीक है, जैसे कि यह पाई टू पाई स्टार संक्रमण में विस्तार पर स्पष्ट कर चुके हैं। ओ एच सी एच थ्री आदि समूह वर्णोत्कर्षी समूह कहलाते हैं। ठीक है, आई बात समझ में? तो वर्णोत्कर्षी विस्थापन क्या हुआ? लैम्बडा मैक्स का अधिकतम की ओर विस्थापन। नेक्स्ट विस्थापन आपका है वर्णोपकर्षी विस्थापन, जिसको हम hypsochromic shift भी कहते हैं। तो यह कब होगा? जब इलेक्ट्रॉन ग्राही समूह, मतलब इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित करने वाला समूह जुड़ा हुआ होगा यौगिक में, तब जो लैम्बडा मैक्स है वो कम तरंग दैर्ध्य की ओर विस्थापित हो जाएगी। तो ऐसे विस्थापन को हम क्या कहते हैं? वर्णोपकर्षी विस्थापन। मतलब शिफ्ट जो आपकी लैम्बडा मैक्स है वो कम तरंग दैर्ध्य, अब कम तरंग दैर्ध्य किसकी होती है? बैंगनी रंग की कम होती है, तो इसे हम ब्लू शिफ्ट भी कहेंगे। क्या कहेंगे? ब्लू शिफ्ट या नीला विस्थापन भी इसको हम कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल दे रखा है, विक्टोरिया रंजक का जो लैम्बडा मैक्स है वो पाँच सौ सत्तर नैनोमीटर पर प्राप्त होता है, पर जब इसमें एसिटिल समूह प्रतिस्थापित कर दिया जाता है, एसिटिल समूह इलेक्ट्रॉन आकर्षी समूह है, अगर विक्टोरिया रंजक में एसिटिल समूह अपन जोड़ देते हैं तो लैम्बडा मैक्स का मान चार सौ पंचानवे नैनोमीटर, मतलब चार सौ नाइन्टी फाइव नैनोमीटर हो जाता है, जो कि कम हो जाता है, जिसकी वजह से यहाँ पे कौन सा विस्थापन होता है? वर्णापकर्षी या ब्लू शिफ्ट यहाँ पे अपने को देखने को मिलता है। ठीक है, तो अगर जैसे कि संयुग्मन की वजह से लैम्बडा मैक्स का मान क्या हो रहा है? बढ़ रहा है, रेड शिफ्ट हो रही है। अगर संयुग्मन के बीच में अपना सी एच टू समूह जोड़ दिया, मतलब विस्थापन होगा, hypsochromic shift होगा, नीला विस्थापन यहाँ पे अपने को दिखाई देगा। तो ये दोनों जो विस्थापन थे, एक तो आपका bathochromic shift and hypsochromic shift, दोनों लैम्बडा मैक्स के विस्थापन को बताते हैं, जिसमें जो आपका Bathochromic shift है वो लैम्बडा मैक्स में वृद्धि को बताता है और हिप्सोक्रोमिक वो लैम्बडा मैक्स के मान में कमी को बताता है। Bathochromic shift इलेक्ट्रॉन दाता समूह की वजह से होता है और hypsochromic shift जो है वो इलेक्ट्रॉन आकर्षी समूह की वजह से होता है। ठीक है, जैसे कि नाइट्रो समूह, एसिटिल समूह के इलेक्ट्रॉन आकर्षी समूह में आते हैं, जो इलेक्ट्रॉन को अपने आकर्षित करते हैं। ये दोनों जो हिप्सोक्रोमिक और Bathochromic shift थे वो आपके लैम्बडा मैक्स की विस्थापन को बताते हैं। आगे और दो और विस्थापन है जिसको हम hyperchromic effect and hypochromic effect कहते हैं। एक तो हाइपरक्रोमिक, एक है हाइपोक्रोमिक। ये दोनों है वो अवशोषण की तीव्रता के विस्थापन के बारे में चर्चा करते हैं। अगर कोई प्रतिस्थापित समूह अवशोषण बैंड की तीव्रता को बढ़ा देता है, मतलब एप्सिलॉन मैक्सिमम के मान को बढ़ा देता है, तो ऐसे प्रभाव को हम अतिवर्णक या हाइपरक्रोमिक प्रभाव कहते हैं। जैसा कि Bathochromic shift जो कर रहे थे वही समूह हाइपरक्रोमिक इफेक्ट भी प्रदर्शित करेंगे। मतलब एप्सिलॉन के मान को मोलर विलापन गुणांक के मान में वृद्धि करते हैं, वो समूह होते हैं आपके इलेक्ट्रॉन दाता समूह, जैसे कि बेंजीन और टोलुइन के एग्जाम्पल दे रखे हैं। बी बैंड के लिए एप्सिलॉन मैक्सिमम का मान क्रमशः 204 एवं 225 दिया गया है। ठीक है, मतलब इलेक्ट्रॉन दाता समूह Bathochromic shift भी करेंगे एंड हाइपरक्रोमिक इफेक्ट भी प्रदर्शित करते हैं। नेक्स्ट है अधोवर्णिक इफेक्ट, हाइपोक्रोमिक। तो इसकी वजह से क्या होगा, इस इफेक्ट की वजह से एप्सिलॉन मैक्सिमम का मान कम हो जाता है, उसके मान में कमी आती है। तो ऐसे समूह जिसकी वजह से एप्सिलॉन मैक्सिमम के मान में कमी आती है उसे हम अधोवर्णी समूह या अधोवर्णक इफेक्ट कहेंगे। मतलब तीव्रता का मान, अवशोषण की तीव्रता क्या हो जाती है, कम हो जाती है। मतलब इलेक्ट्रॉन ग्राही समूह बैथो हाइपोक्रोमिक शिफ्ट एंड क्या करेंगे, hypsochromic shift and hypochromic effect दोनों प्रदर्शित करते हैं। जैसे कि यहाँ पे बेंजीन और क्लोरोबेंजीन के बी बैंड के लिए लैम्बडा मैक्स के मान, सॉरी एप्सिलॉन मैक्सिमम के मान क्रमशः 204 एवं 190 नैनोमीटर, सॉरी 204 एंड 190 इसकी एप्सिलॉन मैक्सिमम के मान दे रखे हैं। यहाँ पे इनको डायग्राम से अपन समझ सकते हैं कि ये जो तरंग दैर्ध्य अधोवर्णक, मतलब ये जो लैम्बडा मैक्सिमम का मान, ये जो आपका ग्राफ दिख रहा है वो लैम्बडा और एप्सिलॉन के बीच में खींचा हुआ है। अगर ये जो अधिकतम अवशोषण की जो तरंग दैर्ध्य है अगर वो इस ओर शिफ्ट हो तो इसको अपन बोलेंगे रक्त विस्थापन या Bathochromic shift. यह जो है वो इधर की ओर शिफ्ट होगा तो उसको बोलेंगे अपन वर्णोपकर्षी या नीला विस्थापन। और ये जो अवशोषण की जो तीव्रता है एप्सिलॉन का मान, वो अगर ऊपर की ओर बढ़ रहा है तो उसको बोलेंगे हाइपरक्रोमिक अतिवर्णक, और नीचे की ओर शिफ्ट होगा उसको बोलेंगे अधोवर्णक। तो आज हमने चार प्रकार के विस्थापन, bathochromic, hypsochromic, hyperchromic effect, hypochromic effect, इस चार इफेक्ट के बारे में चर्चा करी और chromophore और auxochrome के बारे में हमने चर्चा करी। Thank you.